नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, तेज़ी से बदलती हुई जीवन शैली, तनाव, डिप्रेशन और चिंता ने अनेकों बीमारियों को जन्म दिया है और उन्हीं में से एक गंभीर बीमारी है डायबिटीज, जिसे मधुमेह या आम भाषा में शुगर की बीमारी भी कहा जाता है। यह एक ऐसी बीमारी है जो सिर्फ बड़ों को ही नहीं, बच्चों को भी अपना तेज़ी से शिकार बना रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के मुताबिक आज दुनिया भर में करीब 222 मिलियन लोग डायबिटीज़ की समस्या से पीड़ित हैं, जिसमें से करोड़ों लोग भारत में हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2015 में करीब 1.5 मिलियन लोगों की जानें डायबिटीज़ के कारण गईं। अक्सर लोग जानकारी के अभाव में कई गंभीर बीमारियों के लक्षण पहचानने में देरी कर देते हैं और समस्या को बड़ी बना देते हैं। तो आइए आज के हमारे इस वीडियो के माध्यम से डायबिटीज़ के कारण, लक्षण और प्रकार के बारे में हम आपको बताएंगे। आपकी जानकारी के लिए ये उपयोगी साबित हो सकते हैं। आइए सबसे पहले हम सभी जानते हैं कि डायबिटीज़ है क्या चीज़, मधुमेह क्या होता है। जब हमारे शरीर की अग्नाशय में इंसुलिन का स्राव कम हो जाने के कारण खून में ग्लूकोज स्तर सामान्य से अधिक बढ़ जाता है तो उस स्थिति को डायबिटीज कहा जाता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो पाचक ग्रंथि द्वारा बनता है और जिसकी ज़रूरत भोजन को एनर्जी के रूप में बदलने की होती है। इस हार्मोन के बिना हमारा शरीर शुगर की मात्रा को कंट्रोल नहीं कर पाता है। इस स्थिति में हमारे शरीर को भोजन से ऊर्जा लेने में काफ़ी कठिनाई होती है। जब ग्लूकोज का बढ़ा हुआ लेवल हमारे रक्त में लगातार बना रहता है तो यह शरीर के कई अंगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है, जिसमें आँखें, मस्तिष्क, हृदय, धमनियाँ और गुर्दे प्रमुख रूप से हैं। अब आइए जानते हैं हम सभी डायबिटीज़ के प्रकार के बारे में। वैसे तो डायबिटीज़ के छः प्रकार हैं, लेकिन 80 से 90 प्रतिशत लोग डायबिटीज़ के दो प्रकार से सबसे ज़्यादा पीड़ित होते हैं। यह है टाइप वन डायबिटीज़ और type two diabetes. Type one diabetes के बारे में जानते हैं। इस प्रकार की डायबिटीज़ ज़्यादातर छोटे बच्चों या 20 साल के नीचे तक के लोगों में पाई जाती है। जब हमारी अग्नाशय इंसुलिन नहीं बना पाती तब टाइप वन डायबिटीज़ की शुरुआत होती है। इसमें रोगी को अपने खून में ग्लूकोज का लेवल नॉर्मल बनाए रखने के लिए समय-समय पर इंसुलिन के इंजेक्शन लेने पड़ते हैं। टाइप टू डायबिटीज़ में शरीर के अंदर इंसुलिन का निर्माण तो होता है, पर वह शरीर की आवश्यकता के अनुसार नहीं होता। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा लोग इसी प्रकार के मधुमेह से पीड़ित हैं। यह आनुवंशिक भी हो सकती है और मोटापे के कारण भी हो सकती है। अब जानते हैं डायबिटीज़ के लक्षणों को। डायबिटीज़ के अनेक लक्षण हैं, जिसमें से कुछ एक प्रमुख हैं जिन्हें हम आपको बता रहे हैं। अगर किसी इंसान को इनमें से ज़्यादातर लक्षण दिखाई दें तो तुरंत जांच करवानी चाहिए, जैसे कि बार बार पेशाब आना, आँखों की रोशनी कम होना, ज़्यादा प्यास लगना, कमजोरी महसूस होना, कोई भी चोट या जख्म देरी से भरना, रोगी के हाथों, पैरों और गुप्तांगों पर खुजली वाले जख्म होना, स्किन पर बार बार इन्फेक्शन होना और बार बार फोड़े फुंसियाँ निकलना, भूख ज़्यादा लगना, ज़्यादा खाना खाने के बाद भी रोगी का भार कम होना, चक्कर आना और हृदय गति अनियमित होने का खतरा, किडनी खराब होना, ये प्रमुख लक्षण हैं। इसके बाद जानते हैं हम डायबिटीज़ के कारणों के बारे में। सबसे पहले तो आनुवंशिक। डायबिटीज़ एक आनुवंशिक रोग है, यानी अगर किसी के माता पिता को डायबिटीज़ है तो उनके बच्चों को भी मधुमेह होने की संभावना ज़्यादा होती है। खान पान और मोटापा इसका एक प्रमुख कारण होता है। जंक फूड या फास्ट फूड खाने वाले लोगों में मधुमेह की संभावना सबसे ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि इस तरह के खाने में वसा ज़्यादा पाया जाता है, जिससे शरीर में कैलोरीज की मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाती है और मोटापा बढ़ता है, जिसके कारण इंसुलिन उस मात्रा में नहीं बन पाता, जिससे शरीर को शुगर लेवल में बढ़ोतरी होती रहती है और आप डायबिटीज़ के शिकार हो जाते हैं। आइए कुछ एक अन्य कारणों के बारे में जानते हैं डायबिटीज़ के। ज़्यादा शारीरिक श्रम न करना, मानसिक तनाव और डिप्रेशन, गर्भावस्था, ज़्यादा दवाइयों के सेवन, ज़्यादा चाय, दूध, कोल्ड ड्रिंक्स और चीनी वाले खाने के सेवन से, धूम्रपान और तंबाकू का सेवन, ये भी एक मुख्य कारण होता है डायबिटीज़ का। अब हम देखते हैं मधुमेह की जांच। जी हाँ, मधुमेह का जांच आप कैसे करेंगे। सबसे पहले तो H B A test score जानिए। एक्सीलेंट होता है अगर ये चार, पाँच और छः रहे। गुड माना जाता है अगर सात, आठ और नौ रहे। और पुअर यानी ख़राब परफॉर्मेंस होती है जब दस से ग्यारह, बारह या तेरह, चौदह यानी कि नौ से ऊपर जाता है, वैसे ही ख़राब हो जाता है। इसके बाद main blood M G oblique D L, इसके बारे में जानिए। ये अगर पचास, अस्सी और एक सौ पंद्रह हो तो एक्सीलेंट माना जाता है। अगर 150, 180 हो तो गुड माना जाता है। और अगर 215, 250, 280, 315, 350 या फिर 380 हो तो पुअर माना जाता है, यानी कि खराब माना जाता है। इसके बाद ग्लूकोज की मात्रा, जी हाँ, अगर ये 2.6 से 4.7 या 6.3 तक हो तो गुड माना जाता है, एक्सीलेंट माना जाता है ये। और 8.2 से 10.0 हो तो गुड माना जाता है। इसी के साथ अगर 11.9, 13.7, 15.6, 17.4, 19.3, 20.1 या इससे ज़्यादा हो तो पुअर माना जाता है। मधुमेह की जांच के लिए मूत्र या खून की जांच की जाती है, जिसके जरिए शरीर में शुगर की मात्रा का पता लगाया जाता है। डायबिटीज़ की जांच को दो हिस्सों में बांटा जाता है, खाली पेट और खाना खाने के बाद। सबसे पहले खाली पेट के बारे में जानते हैं। खाली पेट खून में शुगर की 80 से 120 mg पर डीएल तक की मात्रा एक नॉर्मल इंसान में पाई जाती है। अगर मात्रा 120 से 40 mg पर डीएल तक के बीच में हो तो यह डायबिटीज की शुरुआती अवस्था मानी जाती है और मात्रा 140 mg पर डीएल से ज़्यादा पाई जाती है तो यह डायबिटीज की जड़ की अवस्था मानी जाती है। इसी तरह से खाना खाने के दो घंटे बाद अगर खून की जांच में शुगर लेवल 120 से 125 mg पर डीएल से कम पाया जाता है तो यह सामान्य है और अगर इसकी मात्रा 145 mg पर डीएल है तो यह डायबिटीज़ की निशानी है। अब मधुमेह के इलाज और बचाव के बारे में जानते हैं। अगर आप गंभीर रूप से या काफ़ी समय से मधुमेह से पीड़ित हैं तो बिना किसी डॉक्टर की सलाह के कोई कदम न उठाएं। अगर किसी व्यक्ति को मधुमेह की शुरुआती लक्षण है तो बचाव के लिए वह कुछ तरीकों को आजमा सकते हैं। डायबिटीज़ का एक कारण चिंता या तनाव भी है, इसीलिए जितना हो सके उतना तनाव न लें। इसके लिए आप एक्सरसाइज या मेडिटेशन भी कर सकते हैं। जितना हो सके उतना फिजिकल वर्क करें, अच्छी नींद लें, साथ ही अपने वजन को कंट्रोल में रखें। जितना हो सके उतनी बैलेंस डाइट यानी कि हरी साग सब्जियां, अनाज, दालें ये सब लें खाने में। फास्ट फूड, घी, तेल से बनी हुई चीज़ें, ज़्यादा मीठी चीज़ें या फैट वाले भोजन काफ़ी कम खाएं। साथ ही मीठे फलों और जूसों से भी परहेज करें। इसमें आम, लीची, केला, अंगूर, चीकू, शरीफा शामिल हैं, जिन्हें आपको नहीं खाना चाहिए। डायबिटीज़ के रोगियों को कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम और मंडूकासन करने की सलाह दी जाती है। अगर आप डायबिटीज़ से पीड़ित हैं तो अपने पैरों की हिफाजत करें। चोट से बचाव के लिए नंगे पैर न चलें। साथ ही अगर चोट लगे तो नज़रअंदाज बिल्कुल न करें, क्योंकि ऐसी स्थिति में इन्फेक्शन फैलने की संभावना ज़्यादा होती है। डायबिटीज़ के रोगी नियमित रूप से अपने शुगर लेवल की जांच करवाएं, साथ ही पैरों में सुन्नपन आने को चेतावनी के रूप में लें। आइए अब हम सभी जानते हैं कि शुगर का इलाज कैसे करते हैं और किन औषधियों के द्वारा आप शुगर का पूर्ण इलाज कर सकते हैं।
मेथी दाना 100 ग्राम, जी हाँ दोस्तों, मेथी दाना 100 ग्राम, सौंफ 50 ग्राम, काली जीरा 25 ग्राम। अब इन तीनों को ले लीजिए दोस्तों और तीनों को अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने के बाद इसे धूप में सुखा लें। जब धूप में अच्छी तरह से सूख जाए तब आपको करना क्या है कि इसे मिक्सी में या कैसे भी बारीक पीस लेना है दोस्तों, ताकि ये चूर्ण बन जाए। जब ये चूर्ण बन जाएगा तो इसको इकट्ठा रख लें। अब शाम को खाना खाने वगैरह के बाद आप जब सोने जाते हैं उससे पहले हल्का गुनगुना पानी कर लीजिए और उसके साथ एक चम्मच इसके मिश्रण को यानी कि इस चूर्ण को ले लीजिए और सो जाइए। फिर सुबह जगकर आप अपने दैनिक क्रिया से निपटने के बाद आप ले लीजिए वापस एक चम्मच जीरा, वैसे ही कुनकुने पानी के साथ मेथी दाना, सौंफ और काले जीरा का चूर्ण आप ले लीजिए। इसके बाद जो मुख्य सावधानी आपको बरतनी है दोस्तों इसके साथ, वो ये है कि आप जब भी ये चूर्ण लें तो उसके 45 मिनट तक आप कुछ भी अन्न या कुछ भी ना खाएं तो सबसे बेहतर होगा। ख़ासकर चावल, आ, कोई भी फास्ट फूड या तली हुई चीज़ें या जूस या शुगर जिसमें भी मिला हुआ हो वो खाद्य पदार्थ आप ना खाएं तो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। आप इन चीज़ों का परहेज करें 45 मिनट तक चूर्ण लेने के बाद। इसके अलावा दोस्तों आप नियमित योगासन, योग आसनों का अभ्यास करके भी, जैसे खाना खाने के बाद वज्रासन पे आप बैठ जाएं, ये आपके लीवर के लिए बहुत अच्छा होगा। और क्या होता है, हमारी बॉडी में जितनी भी बीमारियां होती हैं दोस्तों, वो मुख्यतः पेट पे डिपेंड करती हैं। अगर आपका पेट स्वस्थ है, आपका लीवर सही है, तो आपकी बॉडी की बहुत सारी बीमारियां तो खुद ब खुद गायब हो जाती हैं। इसीलिए हमें इन बातों का ख्याल रखना चाहिए कि हम अपने पेट को स्वस्थ रखें। और इसके लिए महत्वपूर्ण आसन है एक वज्रासन और टहलना, नियमित टहलना न छोड़ें। चाहे आप, हो सकता है आपके पास सुविधाएं सारी हों, गाड़ियां हों, सब कुछ हो, लेकिन फिर भी आप नियमित टहलना जारी रखें, इससे आप स्वस्थ रख सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद।